Boss 18 जी हाँ दोस्तों तो जैसा कि मैंने आपको बोला था कि जो जेल टास्क जो था, जेल में जो गए थे, उनको मिले स्पेशल पावर्स hemasharma जो एक कंटेंट देने वाली है, अगर वो बाहर आती है जेल से। परेशान करके रख दिया था उसने कि मुझे जेल से बाहर आना है, बाहर आना है, लेकिन जैसे ही biggboss ने बोला कि अगर आप जेल में रहेंगे तो आपको स्पेशल पावर्स दिया जाएगा, वो भी राशन का, आप डिस्ट्रीब्यूट कर पाएंगे राशन। तो उसने जो है जेल के बाहर आने से मना कर दिया था। वो मैंने आज कम्युनिटी टैब में डाल दिया था आपको। उनको दूसरी बार पूछा गया था कि आप जेल से बाहर आना चाहते हैं कि नहीं, उन्होंने मना कर दिया। जैसे ही सुना कि राशन का पावर जो है वो दिया जाता है हेम, हेमा जी और हमारे बग्गा जी को। जी हाँ दोस्तों, ये जो बग्गा जी है ना दोस्तों, ये ज्यादा नहीं टिकने वाले अगर ये अच्छा ही अच्छा ही करके चलेंगे, है ना। biggboss ने भी ये हेमा जी को बोला है, लेकिन आपके साथ वाले जो है बग्गा जी, वो बहुत दूसरों का दया करना चाहते हैं राशन दे दे के, लेकिन अगर वो ऐसा करेंगे तो गेम में आगे नहीं जा पाएंगे, क्योंकि इस बार जो है जेल में रहने वालों को स्पेशल पावर्स मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, जेल में जो रहेगा उनको स्पेशल पावर्स मिलेंगे, जो फ्यूचर कंटेस्टेंट्स है टॉप टू, उनको टक्कर देने का। जी हाँ दोस्तों, ये एक बड़ी, बहुत बड़ी बात है। और आज देखा दोस्तों उस गधे के साथ क्या हुआ, उस गधे को आज गधे की तीसरी टांग, गधे की जो है तीसरी टांग आज खड़ी हो गई थी। देखा ना आपने, मैं क्या बोलना चाहता हूँ समझ रहे हैं ना। वो गधा जो है आज उत्तेजित हो गया था चुतिका को देख के। <laughs> श्रुतिका, श्रुतिका और ईशा उस गधे के पास जाती रहती है ना, तो लड़कियां देख के वो गधा भी आज उत्तेजित हो गया, उसकी तीसरी टांग आज भाई डंडी खड़ी हो गई और सबके सब डर गए लड़कियां। और जो हमारी सारा जो है ना, सारा बहन, वो चुतिका को खींच के लेके गई और बोल रही थी देखो तुम्हारा गर्लफ्रेंड, गधे को बोल रही थी। <laughs> उसको पता है ना चुतिका बहुत उछलती रहती है, हॉट है, तो इसीलिए गधे के पास लेके गई वो चुतिका श्रुतिका को। तो इसके साथ दोस्तों नॉमिनेशन टास्क आ चुका है, कल होगा नॉमिनेशन टास्क। मैं भी बता रहा हूँ नॉमिनेट कौन कौन है। मुझे ऐसा लग रहा है मुस्कान, viviandesena, chahatpandey, shehzadadhami, ये लोग जो है दोस्तों अभी nominated है। पर इविक्शन मुझे नहीं लगता होगा दोस्तों। और, अ, ये लोग जो है nominated है, हेमा, हेमलता, हेमलता शर्मा जो है ये भी nominated है। पर मुझे ऐसा नहीं लगता कि नॉमिने इविक्शन होगा, पर कुछ लोग बोल रहे इविक्शन होगा। और अगर इविक्शन होता भी है ना दोस्तों, ये मुस्कान जाएगी दोस्तों, क्योंकि ये कुछ नहीं कर रही है घर में, ये सिर्फ शहजादा के साथ रोमांटिक बातें कर रही है और अपने चाचू के साथ बात कर रही है। चाचू मुझे शहजादा पसंद है, चाचू मुझे ये पसंद है, चाचू मैंने आज बात किया, चाचू आज मैं अकेली रही, अब मैं सीख जाऊंगी। यार चाचू चाचू करने आई है क्या तुम भाई यहाँ पर? कुछ गेम ही नहीं है तुम्हारा घर के अंदर मुस्कान जी। एक है वो चुम दरंग भी सेम, उसका भी कुछ नहीं है, वो ऐसी जाती रहती है, पता नहीं क्या है उसका, उसका कुछ गेम ही नहीं है। चुम दरंग, मुस्कान। देखिए गनुरत्न सदावर्ते जो है उसका गेम होगा, मैं बोलता हूँ आपको, अभी रुकिए। He is a very powerful man Ganuratna Sadavarte. Maratha मानुस जाग गया आज दोस्तों, है ना। उसने डायरेक्ट बोल दिया नॉमिनेशन टास्क में, मैं करणवीर वरणवीर को नहीं जानता हूँ, कौन है करणवीर। सही है भाई, वो बहुत पावरफुल बंदा है भाई गनुरत्न सदावर्ते, because he, because वो मैं क्या बोलूँ, अब बड़े बड़े पॉलिटिशियंस के साथ उसका उठना बैठना है, जैसे शरद पवार, उद्धव सर, हमारे शरद सर, उद्धव सर और भी बहुत सारे जो है पॉलिटिकल पावर है उनका दोस्तों। तो उन्होंने जो है बहुत लड़ाई देखी, ये Bigg Boss का लड़ाई उनके लिए कुछ भी नहीं है। हमारे जो गनुरत्ना सदावर्ते है उनके लिए ये Bigg Boss की लड़ाई कुछ नहीं है, उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी लड़ाई देखी है, है ना। तो आज वो बोल रहे थे ना कि जो रूलिंग पार्टी को गिराने के लिए उनका हाथ था महाराष्ट्र में, है ना। तो ये सब है। बाकी पॉलिटिकल चीजें मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, कंटेस्टेंट्स की बात करते हैं। हेमलता जो है वो कंटेंट देगी दोस्तों, आज देखी देख रहे थे ना हेमलता, बाप रे बाप कंटेंट देगी वो। नेक्स्ट अर्चना, अरफीन ये कुछ नहीं करता, इस ये खुद कंफ्यूज है। <clears throat> सारा जो है ये भी सही है, शहजादा भी अच्छा है, ईशा भी कुछ खास कंटेंट नहीं है। chahatpandey फिनाले के लिए अब कंफर्म हो चुकी है, आप लिख के ले लीजिए। फर्स्ट आई, फर्स्ट घर में एंटर की थी ना उसने, फर्स्ट आई थी, फर्स्ट एंट्री ली थी उसने घर में। लास्ट ईयर मनारा चोपड़ा ने भी फर्स्ट एंट्री ली थी, है ना। तो इस बार chahatpandey, viviandesena, Karanveer, Shehzada ये फिनाले के लिए कंफर्म हो चुके हैं, मैं बोल देता हूं आप लोगों को। और ये जो है हमारी shilpashirodkar, ये तो भाई बहुत चालबाज औरत है shilpashirodkar। आज मैंने देखा एक चीज इसका, जैसे ही गनुरत्न सदावर्ते ने अपना पावर दिखाया, मुंबई में राज करता हूं ये वो थोड़ा बोला, डायरेक्ट shilpashirodkar अलग होके गनुरत्न सदावर्ते के पास चली गई, वो मराठी में बात करते करते। मतलब shilpashirodkar थोड़ी अपॉर्चुनिस्टिक वोमेन है, अपॉर्चुनिस्टिक वोमेन है, वो अपॉर्चुनिटी ढूंढती रहती है किसके साथ ज्यादा अपॉर्चुनिटी है रहने का। जब विवान आया वो विवान विवान करती रहती है शिल्पा जी हमारी, विवान के पीछे वो रहती है, पता है ना टॉप टू है। विवान का भी आज chahatpandey के साथ बैट को लेके झगड़ा हुआ। chahatpandey ओवर एक्टिंग की क्वीन है वो, है ना। उसका नाम रखा है नया छम छम सारा ने, वो पायल पहन के घूमती रहती है घर में। और ये ईशा जो है वो गधे से बात कर रही है कि विवेन ने भी कलर्स में काम किया, मैंने भी कलर्स में काम किया, तो विवेन क्यों लाडला है? भाई विवेन लाडला है क्योंकि विवेन बहुत पुराना एक्टर है, वो बहुत काम कर चुका है कलर्स के साथ, है ना। उसकी सीरियल मैं भी देखता था प्रोमो वगैरह विवेन का, है ना। झम मतलब वो एक ऐसा एक्टर था ना दोस्तों, मतलब चमकता था टीवी में, है ना, वो सिद्धार्थ शुक्ला जैसा, मतलब प्रोमो भी उसका देखते थे लोग, उसका सीरियल का प्रोमो, है ना। और मतलब उसकी फर्स्ट वाइफ पारसी थी, वो भी आएगी ना, वैभव दोराबजी पारसी थी वो, उन दोनों में शादी हुआ, फिर उन दोनों का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हुआ, डिवोर्स हुआ, फिर ये सब जो है ना वो खुल के आएगा सब, उसकी एक्स वाइफ जब आएगी घर में, विवेन की एक्स वाइफ। लेकिन इसमें विवेन भी nominated है, सब विवेन को टारगेट करेंगे अब मुझे पता है। आज के एपिसोड में गनुरत्ना का वही दिखा जस्ट, है ना, मुंबई में राज करता हूँ ये वो ज्यादा। बाकी मुस्कान जो है वो कुछ काम की नहीं है, है ना, मुस्कान चुम दरंग कुछ करनी रहे। अब आता है rajatdalal का, the only one YouTuber in the house. मैंने rajatdalal का ये वाला रूप कभी नहीं देखा इंस्टाग्राम में, यूट्यूब में, जो ये रूप दिखा रहे हैं घर के अंदर हमारे रजत भाई। रजत भाई के फैंस को बुरा ना मानो, मत मानिएगा, पर मैं एक बोल देता हूँ, रजत भाई के जो ये वाला रूप मैंने कभी नहीं देखा, इतना अंडरस्टैंडिंग, इतना मेच्योरिटी वाला रूप rajatdalal का घर के अंदर सबके साथ मतलब घुल मिल जा रहा है वो, मतलब और बाहर इंस्टा में गाली देता रहता था वो सबको, और वो भी क्या क्या हुआ था उसका केस वगैरह, है ना, उसमें हम नहीं जाएंगे, उसका पर्सनल मैटर है, है ना, वो मैं बात नहीं करूंगा। लेकिन घर के अंदर उसका अलग ही रूप दिख रहा है, इतना हम्बलनेस सबके साथ, मतलब वो chahatpandey को टॉयलेट करना सिखा रही थी, वो सिखा रहा था वो कल टॉयलेट को रोकना कैसे, क्या करना है, मतलब ये तो मैंने अलग ही रूप देखा है भाई rajatdalal का। ये कौन सा रूप है भाई उसका, मतलब मैं तो शॉक हो गया ये सब देख के उसका। rajatdalal मतलब असली क्या है उसका, बाहर वाला रूप असली है या अंदर वाला रूप जो दिखा रहा है, इतना हम्बलनेस सबके साथ समझदारी से बात कर रहा है, मतलब ऐसा दिखा रहा है वो जो सामने है वो पीछे है। मतलब I think वो ना, अ, देख के आया कि उनके जो, अ, सीनियर्स थे रजत के पहले जो आए थे कंटेस्टेंट्स, जैसे कटारिया आया था, अनुराग आया था, उन लोगों ने क्या-क्या गलती की है रजत शायद देख के आया है। और कटारिया और, अ, जो अनुराग बाबू भैया है उन्होंने शायद रजत को बताया है तू घर में ऐसे एटीट्यूड दिखा के मत रहना, सबके साथ ठीक से रहना और कभी मत बोलना कि मैं ये हूँ मैं वो हूँ। तो इसीलिए रजत जो है जब पहले दिन आए थे तो सब उसने पूछ, सब मतलब सब एक्टर्स जो है उनसे पूछे, रजत से पूछ रहे थे तुम क्या हो, तो रजत ने बोला कि मैं कुछ नहीं हूँ, मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैं अपना नाम बनाने आया हूँ। तो I think ये जो बात है रजत जो है बाहर से सीख के आया है कि जैसे कि मतलब मैं घर के अंदर दिखाऊंगा कि मेरा ऐसा कुछ नहीं है, मैं, अ, इन्फ्लुएंसर हूँ जस्ट, है ना, और, अ, पावर लिफ्टर हूँ, पावर लिफ्टर बोलता है वो, अ, स्पोर्ट्स पर्सन दिखा रहा है अपने आप को, सही बात है, है ना। और, उम, अविनाश के साथ भी उसका झगड़ा हुआ है, वो अविनाश जो है वो कान में जाके बग्गा से दही मांग रहा था, तो वही चीज rajatdalal को बुरी लगी थी, है ना। तो ये इसके बाद हो गया सब सॉर्ट आउट। rajatdalal उसका दिख तो रहा है पॉजिटिव चीज, सलमान सर बोलेंगे तो कुछ नहीं, लेकिन अगर उसने हाथ वाथ उठाया और वो उसने गुस्से को कंट्रोल किया, लेकिन rajatdalal जो है आज बात कर रहा था कि वो उसने घर में, घर में, अ, biggboss के घर में अभी तक 5 बार गाली दी है, तो वो गिन भी रहा है कि वो 5 बार गाली दिया उसने, मतलब बाहर तो वो ये सब नहीं करता है, जब उसका पंगा हुआ था, है ना, अजा-, एजाज खान के साथ, याद है ना, तो पता नहीं क्या हुआ। जो भी हो दोस्तों, देखते हैं आगे क्या करते हैं वो, आगे देखा जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा झगड़ा जो होगा, झगड़ा of the biggboss, main झगड़ा chahatpandey versus viviandsena, क्योंकि ये लोग जो फाइनलिस्ट होंगे ना, कल होगा हमारा नॉमिनेशंस।
कल देखिए। आज होने जा रहे हैं इस सीजन के पहले नॉमिनेशन।
नॉमिनेशंस होगा दोस्तों, सब लोगों को गार्डन एरिया में बुलाया गया है, स्विमिंग के पास सब लोग बैठे हुए हैं, एक मास्क पहन के एक आदमी आया है और तीर लेके आया है, वो तीर और एक, अ, टार-, टारगेट भी रखा हुआ है, तीर मारना है टारगेट में जिसको आप नॉमिनेट करेंगे, है ना।
कोई अलग गेम में है ऐसा लग रहा है।
करणवीर नाम है
तो करणवीर ने यहाँ पर गनुरत्ना को शायद नॉमिनेट किया है और गनुरत्ना जो बोल रहे हैं कि मैं करणवीर को नहीं जानता हूँ। और गनुरत्ना ने ये भी बोला कि ये जो एक्टर्स है, ये लोग फेक है, इनकी असली कोई पर्सनल ज़िंदगी नहीं है। तो रजत के साथ वो बात कर रहे थे ये चीज़।
इनका, मैं जानता नहीं।
मेरा नाम कम से कम आपको पता तो अब तक बोल भी नहीं पा रहा।
अरे नहीं मालूम, हमने कह दिया है ना, डंके की चोट पे बोल रहा है।
या अभी बजाता हूँ मैं डंके की चोट।
अभी बजाएँगे, बजाएगा करणवीर डंके के चोट पे। मुझे एक बात बता दो, करणवीर का जो गेम क्या है पता है? सब लोग बोल रहे घर में, करणवीर जो है जस्ट फ़ेमस हुआ है वो, इसके पहले वो फ़ेमस नहीं था। खतरों के खिलाड़ी में आके ही वो फ़ेमस किस लिए हुआ, किसके लिए हुआ? आसिम के लिए हुआ वो फ़ेमस। आसिम ने उसको सोशल मीडिया में हाइप दी है, तभी जाके वो आया है। Past contestants as a Asim को अगर ये लोग लाते हैं तो मजा आएगा लड़ाई देखने में इनका, है ना? अगर थोड़ी देर के लिए भी आसिम आता है Bigg Boss में तो मजा आएगा, पर नहीं आएँगे आसिम, है ना? तो यहाँ पर देखते हैं क्या होता है। करणवीर जो है अपने एटीट्यूड में बहुत है उसका, वो शो जीत के आया, ये करके आया, खतरा, खतरों के खिलाड़ी जीत के आया, तो इसका एक एटीट्यूड है।
विवियन इनके अंदर बहुत ही ज्यादा एटीट्यूड है।
और वो एटीट्यूड कब आता है? जब सामने वाला बदतमीजी करता है।
आपसे पूछा नहीं Bigg Boss.
तेरे से बात करी?
देखा, विवेन ने बोल दिया तेरे से बात करी, बहुत हुआ chahatpandey का, अब
तेरे से मेरे से मत करना।
तेरे से मेरे से मत करना, अब मजा आएगा।
करणवीर, अविनाश और ईशा को एक विशेष अधिकार दे रहा हूं कि वो तीनों किसी एक और सदस्य को चुने जो जेल में बंद रहेगा।
मुझे लगता है गुड रतन।
मुझे मंजूर नहीं है। सवाल टॉर्चर का नहीं होता है, भूमिका का होता है। हम कोर्ट में भी ऐसी भूमिका रखते हैं। मैं नहीं जाऊंगा। नहीं, मैं अभी क्विट हो जाता हूँ। मैंने अन्न, अन्न त्याग और पानी त्याग किया है। नेशनल टेलीविजन पे जाएगा।
बाप रे बाप दोस्तों, गनुरत्न सदावर्ते भड़क चुके हैं अब। अब क्या होगा दोस्तों, है ना? गधा भी भड़क चुका है, गनुरत्न भी भड़क चुका है, है ना? <laughs> गधा डामाडोल हो रहा है लड़कियां देखकर दोस्तों यहाँ पर। अब दोस्तों यहाँ पर नॉमिनेशन में मुझे लगता है गनुरत्न सदावर्ते है। जी हाँ दोस्तों, वो भी nominated है। नॉमिनेशंस में दो-, दोस्तों मैं बता देता हूँ, विवेन है, हेमा है, गनुरत्न सदावर्ते, shehzadadhami है, मुस्कान है, चुम दरंग भी I think nominations में है। तो दोस्तों चुम दरंग भी नॉमिनेशंस में है I think, वो तो कल ही पता चलेगा जो भी होगा दोस्तों। लेकिन आज के लिए इतना ही काफी है दोस्तों, मैं निकल रहा हूँ। जो भी होगा अपडेट कम्युनिटी टैब में डाल दिया करूंगा। I think jail में अभी भी बग्गा जी है और हेमा, हेमलता जी है अभी भी, और यहाँ पर बहुत चुगली चाटी हो रही है। नॉमिनेशंस के बाद ही कल पता चलेगा क्या होगा। लाइव फीड में कुछ नहीं दिखाया जा रहा है, बस लाइव फीड बार बार ऑफ किया जा रहा है। अगर लाइव फीड ऑफ ही करना तो दिखा क्यों रहे हो भाई, मुझे समझ नहीं आ रहा है, है ना? लाइव फीड में कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है कौन nominated है। मुश्किल से बहुत पता चला कि ये कुछ लोगों के नाम मैंने बताया है जो nominated है, है ना? बाकी मैं निकलता हूँ दोस्तों, किसी को कुछ बुरा लगे किसी के फैंस को तो सॉरी, thank you.